रन्वीर कपूर की फिल्म से आरियन खान करेंगे वॉलिवुड डेबियू शारुक वाली रोल में आ सकते हैं नजर नमस्कार मैं हूँ अलका जास स्वागत है आपका रियल एक्सप्रस पर वॉलिवुड के सूपर स्टार शारुक खान इन दिनों अपने फिल्मों को लेकर काफी चर्चा में बने हुए हैं वो अभी हाल ही रन्वीर कपूर और आलिया भट की फिल्म रंभास्तर में नजर आये थे उन्होंने इस फिल्म को वानरास्तर के किरिदार में नजर आये थे इस फिल्म में शारुक खान की एक्टिंग देखकर लोग उनके दिवाने हो गए और वानरास्तर के बारे में और जानकरी मांग रहे जिसके बाद फिल्म के डिरेक्टर आयान मुखर्जी ने इसके बारे में और बताने का वादा भी किया अब इन सब के बीच एक पोस्टर वाइरल हो रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि शारुक खान के बेटे आरियन खान ब्रमास्त्र टू में नजर आ सकते हैं शारुक खान के बेटे आरियन खान काफी चर्चा में बने रहते हैं ड्रक्स केस में नाम आने के बाद आरियन खान और उनके परिवाद को काफी परिशानी जिलनी पड़ी थी लेकिन इसी बीच एक ऐसी खबर सामने आ रही है कि जिसे जानने के बाद उनके फैंस खुश हो सकते हैं ब्रमास्तर 2 से जुड़ा एक पोस्टर वाइरल हो रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि आरियन खान इस फिल्म में वनरास्तर के रूप में नजर आ सकते हैं इस पोस्टर को आरियन खान के फैंस से शेयर किया गया है इस पोस्टर में आरियन खान की तस्वीर नजर आ रही है और पीछे ब्रमास्तर का पोस्टर है इस तस्वीर में आरियन खान के साथ साथ उनके पिता शारुक खान भी नजर आ रही है इस फिल्म के पोस्टर पर लिखा है कि ब्रमास्त्र टू वानरास्त्र जनकारी के लिए बता दे कि यह पोस्टर एकदम फेक है ब्रमास्त्र के मेकर्स की तरफ से ऐसा कोई पोस्टर जारी नहीं किया गया है रनवीर कपूरो आलिया भट की फिल्म ब्रमास्त्र पाट वन ने बाक्स ऑफिस पर जम कार कमायेंगी थी इस फिल्म के अलिया और रनवीर के अलवाव अमीता बच्चन मौनीर अर्यकी नागर जून भी एहमरूल माने गए थी आपको क्या लगता है कि इस फिल्म में पार्ट टू में कौन-कौन गिरिदार और सामने आ सकते हैं कमेंट करके जरूर बताईए और जुड़े रहे रिलाक्स प्रस के साथ